आज के फनकार दोस्तो नमस्कार आज के फनकार करीक्रम में आज हम हिंदी सीनेमा के एक अजी मुश्शान अभिनेता निर्माता और नर्देशक की बातें करने चा रहे हैं इनकी आवाज ही इनकी पहचान है ये हैं सहरा मुदी ऐए निगेबाने वतन ऐए मर्द माईदाने वतन तेरे दम से है बहारों पर गुलिस्ताने वतन तुझ पे जान और दिल फिदा हस्ती फिदा मस्ती फिदा तुझ पे हम बेकस गुलामों की ये कुल बस्ती फिदा आहत तेरी अर्जमंदी को पहुँच सकता है कौन सोहराब मोदी को सही माइनों में वतन परस्त अभीनेता, निर्माता और निरदेशक कहा जा सकता है दरह सल उन्होंने जितनी भी फिल्में बनाई वो किसी ना किसी सामाजिक या राष्ट्रिय मुद्दे की बात कहती थी वो जनिता के भीतर जागरती पहलाने की बात करती थी सोहराब मोदी ने सिनिमा को एक बड़ा ही मजबूत माध्यम माना था समाज में बदलाव लाने का और ये बात उन्होंने विविद भारती पर बरसों पहले एक जैमाला करिक्रम पेश करते हुए कही भी थी मैं सिसिल बिडमिल की अंग्रेजी फिल्में बहुत देखा करता था तब और उनसे ही मतासिर होकर मैं अपने देश की तवारिख पर गोर करने लगा उस वक्त मुझे ख्याल आया कि हमारे देश को ऐसी फिल्मों की बहुत जरूरत है अपने देश की जनता को जगाने के लिए देश के बच्चों को देश की महनता का ग्यान कराने के लिए यही एक जरूरी और कारगर मीडियम था ताके वे अपनी तवारिख से अंजान न बने रहें दूसरी बात ये के तवारीखी फिल्म को कैनवास जितना बड़ा है सोश्टिल फिल्मों का नहीं मैं हमेशां बड़े कैनवास पर तस्वीरें खीचने का खायल रहा हूं ये वज़े भी मुझे इस और ज्यादा खीचती रही तीसरी वज़े ये कि हर कलाकार अपनी कला के पनपने के लिए अधिक से अधिक स्कोप चाहता है जो मेरे ख्याल से ऐसे फिल्मों में ही मिल सकता था मुझे है हर कलाकार की अपनी एक रूची होती है मेरी रूची इसी तरह के पात्रों में अधिक थे कलाकार में खास एतियासिक पात्रों को अपने में जजब कर लेने की योग्यता चाहिए और फिर सबसे जरूरी बात ये कि उसके दिल की लगन और बेचैनी उस पात्रों को सही रूप में रखने की काबलियत रखता हो मैं उन एतियासी गटनाओं से इतना प्रभावित हो चुका था कि पृत्वी वल्लब चांसी की रानी या सिकंदर को मैं जीता जाकता देखता था मेरी ये फिल्मे काफी पहले बनी हुई है प्यार उसमें है चिराव ये चिराव जितनी देर जल सके जनाए जा जो ने लुटाए जा जिन्देंगी है त्याह से प्याह में बिताए जा उस्षा के हुदूर में रखना दिल लुटाए जा आपको बता देएं कि सोहराप मूदी का जन्म मुंबई में हुआ था खामोश फिल्मों में भी उन्होंने अभिने किया था शेक्स्पिर शेली के नाटकों में अभिने करने के लिए वो काफी मशूर हो गए थे उनके भाई की थीटर कमपनी थी जो सारे देश में घूमती थी और टूरिंग थीटर कमपनी के जरीए अलग-अलग शेहरों में नाटक खेले जाते थे सहराब मोदी इस थीटर कमपनी के लिए काम करते थे और दर्शकों के बीच खुब वाहवा ही बटूरते थे आई दुन्या मक्का अयार तुछ पर खुदा की मार तु वो जाम है जो बादे फिस्क और फुजूर से भरा है तु वो चमन है जो हवाए मासित और फरेख सहरा है है कोई चीज के मिसले नाम है उनका लोग किस चीज़ को दुनिया में वफा कहते हैं मलेका अख्त करे बादे वफात सुल्ता ये बेहयाई नहीं तो इसे क्या कहते अफसोस मेरे बाप की माथ को मुद्द भी गुजरने ना पाई के शादी रचाई और वो भी मेरे बाप का भाई आए औरत ना सजाई तुझे सूरत क्यों कर पसंदाई जिन हाथों का वरंब भी उतरने ना पाया जिस पर महदी का रंग चड़ाया कहां वो स्ल्तान अदिल और कहां ये श्यतान नाकाबल कहां नूर, कहां नार कहां फून, कहां खार नूर का तोर नार ने पाया जूर का जोर जार ने पाया अफसोस अगर मेरे बाप का इंतकाल नहोता तो हर्गिस ये बबाल न होता सन 1935 में सहराब मुदी ने स्टेज फिल्म कमपनी की शुरुआत की और अपनी फिल्म बनाई खून का खून ये फिल्म शेक्सपियर के नाटक हेमलेक पराधरित थी इसके बाद उनकी दूसरी फिल्म आई जिसमें अभिनेतरी नसीम बनो ने अभिने की दुनिया में कदम रखा ये फिल्म थी साइद एहवस ये सन 1936 में आई थी और शेक्सपियर के नाटक किंग जान पर आधरित थी सन 1936 में सोहराब मुदी ने अपनी नई फिल्म कंपनी लॉंच की मिनर्वा मुवी टून मिनर्वा मुवी टून के तले सोहराब मुदी ने जो शुरुआदी फिल्में बनाई वो किसी ना किसी सामाजिक मुद्ध पर आधरित थी जैसे कि सन 1938 में आई फिल्म मीठा जहर शराब खुरी के मुद्ध पर आधरित थी और ये दिखाती थी कि शराब का नशा किस तरह से घर परिवार और समाच को बरबाद करता है सन 1938 में ही उनके फिल्म आई तलाक के पती उन्हें तलाक देकर चले जाते हैं उनके जिन्दगी कितनी मुश्किल हो जाती है अब आपको ये बताया जाए कि मिनर्वा मुवी टून की तीन जानी मानी फिल्में कौन सी थी जिन्होंने एक फिल्म कमपनी के तौर पर मिनर्वा की जड़ें खूब गहरी करती जहागीर नहीं चाहता के जमाने के सामने अपने कानून को तलब्वन मिजाश थादित करे इसमें माबद और्लत के वसूलों को धक्का लगता है इसमें जहागीरी इन्साथ की तौहीम होती है गुलाम की ये इल्टजा सारे दर्बार की इल्टजा की जो नामन्जूर सर्माई गई मावध दौलत इस मामले में दुनिया भर की इल्टजा को भी नामन्जूर सर्मा देने पर आमादा है मगर ये गवारा नहीं फर्मा सकते कि किसी बहाने का सहारा लेकर अपने इंसाफ को धोका दें या अपनी ताकत, अपनी बाशाहत, अपने अख्यारात और अपने रोबशाही से नाजायस फाइदा उठाकर कानून की बाग दूसरी तरफ मोड ले जाएं मुझरिम के भेस में रियाया और वाशा की एक ही जैसी शक्ले हो जाती है फिर कानून कैसे एक जैसी शक्लों में किसी को पैच्चान सचता है इसलिए महाबद आलत के इंसाफ का अलम चुपकर मलका के कदमों को बोसा नहीं दे सकता आएंदा कता कलामी की किसी को जुझत नहो एक तीरो कबान मजलूमा के हवाले किया जाए तुम मलका थी लेकिन मलका होने का तुमारे ये मतलब नहीं था कि तुम एक जिन्दीगी के साथ खेल सको अपनी तफ़री के लिए तुम जिन्दीगी जैसे लोग चीज़ की परवाना करो आज दुम्या ने ये जान लिया है कि न्याए के गड़े हुए ख़दम एक जमाने से टक्कल लेकर भी नहीं उकर सकते इंसाफ की ठोकरें चाहें तो जमाने को ठुकरा सकती है फिल्म पुकार दरसल मुगल बाश्शा जहांगीर के जीवन पर आधारित थी और एक कालपनिक घटना इसमें जोड़ दी गई थी जो ये दरशाती थी कि मुगल बाश्शा किस तरह से इंसाफ करते थे और इंसाफ के लिए वो किसी भी हद तक जा सकते थे चंदर मुहन और नसीम बानो जैसे अभिनेताओं और कामाल अमरोही की बुलंद आवास के सरिये फिल्म पुकार ने दर्शकों की दिलों पर राज किया और ये फिल्म भारती सिनेमा की एक जबरदस्त फिल्म मानी जाती है सन 1941 में सिकंदर महान की कहानी पर आधारित उनकी फिल्माई सिकंदर वो चाहता है कि हम एक गुलाम की तरह उसके सामने गुटने तेखकर उसके हाथ को चुमे और वो एक मालिक के तरह हमारी पीश को ठपड़ा है पूरू ने दूसरों का सिर अपने सामने जुकाना सीखा है अपना सिर दूसरों के सामने जुकाना नहीं सीखा तो मैं जाकर क्या कहूँ? कहो आपने हमारा अपमान किया है हमें सक्मान का जवाब सल्वार से देंगे फिल्म सिकंदर जब रिलीज हुई थी तब दूसरा विश्वयुध अपने शिकर पर था चारों तरफ तनाव का माहौल था महात्मा गांधी ने सविने अवग्या आंदोलन की शुरुआत कर दी थी देश भर में राष्ट्रियता की लहर चल रही थी फिल्म सिकंदर ने राष्ट्रियता की भावना को और भी मस्बूत किया हाला कि ये बात बहुत कम लोग जानते होंगे कि फिल्म सिकंदर के फौजी चावनियों में दिखाए जाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया था क्योंकि अंग्रेज सरकार को डर था कि इस फिल्म को देखकर फौजी भी बागावत पर उतराएंगे फिल्म प्रिटफी वल्लव कल्हिया लाल मानिक लाल मुंशी के इसी नाम के उपन्यास पर आधारित थी इस फिल्म में सोहराब मोदी और दुरगा खोटे ने अभिने किया था आपको ये जानकर हैरत होगी ये सोहराब मोदी ने फिल्म जेलर का निर्मान पहले तो सन 1938 में किया था और उसके बाद इसी फिल्म को उन्होंने सन 1958 में दोबारा बनाया इस फिल्म के गाने बेहद लोग प्रियो हुए हम प्यार में जलने वालों को चैन कहा आए है आराम कहा हम प्यार में जलने वालों को प्रीत के अंधियारी मंदिल में चार और सियाही प्रीत के अंधियारी मंदिल में चार और सियाही आधिरा में ही उट जाए इस मंदिल का राही काटू पर चलने वालों को चैन कहा आए है आराम कहा हम प्यार में जलने वालों को बहलाए जब दिल न बहले तो ऐसे बहनाए बहनाए जब दिल न बहले हम ही तो है प्यार की दालत ये कह कर समझाए ये कह कर समझाए अपना मन जलने वालों को चैन कहा खाए आराम कहा हम प्यार में जलने वालों को बिमल रॉय खुद बहुत अच्छे डाइरेक्टर थे फिर भी मुझसे हमेशा राय ले ले लेते थे मैं उनके साथ हमेशा एजस्ट करने की भी कोशिश करता था जैसा के एक एक एक्टर को डाइरेक्टर के साथ पेश आना चाहिए उसी तरह कलाकार खास सीन और शाट में सिर्फ अपनी करदार को उभारना चाहता है जबके डाइरेक्टर की नजर कहानी सीन वाकावरन सब पर पूरी पूरी होती है ये मेरा दीवाना पन है या महबत का सुरू तू न पह जाने तो है ये तेरी नजरों का फुसूर ये मेरा दीवाना पन है सन 1957 में सहराब मोदी की फिल्माई नौशेर वाने आदिल हस रहे है फूल जो गा रहा है गुल सिता गा रहा है फुल जहाँ गा रहा है आत्मा तू ही तू की है सदा तू ही तू की है सदा लाख में हजार में भूल जाएं तारवं रूप जाएं प्यार में बचे रही है घुन यही रात के सितार में भूल जाएं सारे वं शर्म से जो है डरी आ नहीं रही हसी में बेखुदी में बेखुदी कर रही है गुद गुदी हम नहें परार में हम नहें परार में दिल नहें परार में बूल जाएं सारे वं रूप जाएं प्यार में बचे रही है घुन यही रात के सितार में बूल जाएं सारे वं इश्क में जरर नहीं कुछ हमें खतर नहीं इश्क में जरर नहीं कुछ हमें खतर नहीं बिज्रियों से दर नहीं बिज्रियों से दर नहीं जल भी जाए आशिया जल भी जाए आशिया आमगर बहार में भूल जाए सारे वं रूप जाए फ्यार में सन 1950 में सोहराब मोदी की फिल्म आई शीश महल आपको बताएं कि इस फिल्म से जुड़ी एक बड़ी ही दिल्चस्प घटना है मुंबल के मिनर्वा थेटर में इस फिल्म का एकशू चल रहा था सोहराब मोदी बीच बीच में ये देखने के लिए जाया करते थे कि दर्शकों पर फिल्म का किस तरह का असर पड़ रहा है और वो किस तरह की प्रतिक्रियात देते ही सोहराब मोदी ने देखा कि सामने की रूम में एक व्यक्ती आँखें बंद करके बैठा हुआ है उन्हें लगा कि शायद उस बंदे को फिल्म अच्छी नहीं लग रही इसलिए वो आँखें बंद करके बैठा हुआ है बाद में उन्होंने उस व्यक्ती से मुलाकात की और उसे कहा कि अगर आपको फिल्म अच्छी नहीं लगी तो आप सिनेमा हॉल से बाहर जा सकते थे और मैं विवस्था कर देता आपकी टिकिट के पैसे आपको वापस मिल जाते उस बंदे ने कहा कि उसे दिखाई नहीं देता और वो थेटर में इस फिल्म को देखने के लिए बलकि ये कहें कि सुनने के लिए बार बार आता है आँखें बंद करता है और सुकून से सोहराब मुदी के समबात सुनता है मेरी हमेशा ये आदत रही कि मैं अपने रोल को बहुभी समझ लूँ तब आगे बढ़ूँ अपने डायलोग याद करने और एक एक एक्शन सोच लेने के बाद ही कैमेरा के सामने आओं जैसे अपनी पहली फिल्म हमलेट याने खुन का खुन के लिए इस डायलोग को इतना याद कर रखा था सन 1953 पन में सोहराब मोदी की पहली टेक्निकलर फिल्म आई जासी की रानी इस फिल्म के लिए सोहराब मोदी ने हाली वुड के टेक्निशियन्स को बुलाया था महताब ने इस फिल्म में रानी जासी की भूमी का नभाई थी सन 1954 में सोहराब मोदी ने अपने करियर की सबसे महत्वा कांगशी फिल्म बनाई ये फिल्म थी मिर्जा गालिब मेरी फिल्म मिर्जा गालिब में शायर के जमाने का खास महौल मुझे दिखाना था बहुत पढ़ने समझने के बाद अपनी कलपनाओं से जो सीन में ने फिल्माए उसकी लोगों ने जी भरकत तारीफ की कितनी ही फिल्मों में पुराने जमाने को देखकर कभी कभी हम नकली को भी असली मान लेते हैं यही निर्देशक की खुबी है मिर्जा गालिब फिल्म के कई वाकियात जहन में उभरने लगे हैं लेकिन खुद मिर्जा गालिब की शख्सियत उन सब पर भारी है और ये घजन तो खास कर हम्थे मुष्टाप और गोदेजार हम्थे मुष्टाप और गोदेजार क्या ईलाजी ये माजरा क्या है दिल नादा तुझे रवा क्या है मैं भी मुझे जवान रखता हूँ मैं दिल में जवान रखता हूँ काश पूचो के मुझा क्या है दिल नादा तुझे हुआ क्या है हमको उन्पे वखा की है उन्नी जो नहीं जान के वखा क्या है दिल नादा तुझे हुआ क्या है जान तुम कर मिसार करता हूँ जान तुम कर मिसार करता हूँ मैं नहीं जान का दुआ क्या है दिल नादा तुझे हुआ क्या है आखिर सजर्द के दुआ क्या है आपको बता दें कि इस फिल्म को सन 1954 में सरुशेष्ठ फिल्म का गोल्ड मेडल मिला था सन 1955 में सहराब मोदी की फिल्म आई कुंदन हमें दुनिया में क्यूं पैदा किया तुने अरे बेदे के उखे फेर ली ये क्या किया तुने जहां वाले सन 1960 में उन्हें दसवें बर्लिन इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में जूरी के मिम्बर के तौर पर बुलाया गया था ये उस समय के अभिनेता, निर्माता और नर्देशक के लिए एक बहुत बड़ा सम्मान था सन 1980 में सिनेमा में उनके महत्वपून और जबरदस्त योगदान के लिए बारत सरकार ने सोहराब मोदी को दादा साहिब फल के पुरसकार से सम्मानित किया सन 1984 में 28 जनवरी को सोहराब मोदी ने इस फानी दुनिया को अलविदा कह दिया था रहिए अब ऐसी जगा चल कर जहां कोई ना हो हम सुखन कोई ना और हम दबा कोई ना हो रहिए अब ऐसी जगा आज के फनकार का रिक्रम आज केंदरिथा निर्माता निर्देशक और अभिनेता सोहराब मोदी पर शोध आलेख और स्वर यूनुस खान प्रस्तुत करता विजै दीपक छिपबर आज के फनकार आज के पनकार गुट है झाले दीपकाज के बतो आज कि शी根ुस खान पर चान पर शोध शोध मेंदर्व आज के और दीपक दर मदाताईं